हेलो एवरीवन वेल्कम बैक टो मैं चैनल आज इस वीडियो विच मैं गाल करांगी ओना पेशन्ट आवारे जिनना दे रिस्ट दे अंगुठे वाली साइड इस जगा पेन हो रहा हुवे या स्टेफनेस लाग रही है या अंगुठे दी मुवमेंट करन टाइम दर्द होवे इस तो इलावा जोदो कोई चीज ग्रिप करिये ओदो अंगुठे दी ऐसे साइड ते दर्द होवे अगर थो आनू एद्दा दी प्रॉब्लम है ता इस वीडियो नू लास तक जरूर देखो इस प्रॉब्लम नू दीकुर्वेन टीनो साइनो वाइटस बोल देहा इस तो इलावा इसनू गेमर्स थम भी क्या आजानदा है इस कंडिशन विच टेंडन्स विच सोजा आजानदा है जेडे अंगुठे दी मुमेंट करवान देने टेंडन ओ कनेक्टिव टीशू हुंदा है जेडे मसल नू बोर नाल जोड़ देने जेडे इस कंडिशन विच टेंडन्स इन्वाल हुंदेने ओने एक्स्टेंसर पॉलिस ब्रेविस टेंडन और अबडाक्टर पॉलिस लॉंगस टेंडन एक्स्टेंसर पॉलिस ब्रेविस दा कम हुंदा है मुड़े हुए अंगुठे नू मुठी खोल दे समय सिद्धा करना अते अबडाक्टर पॉलिस लॉंगस दा कम हुंदा है अंगुठे नू हथेली तो दूर खिचना नेक्स्ट हुन में इस वीडियो विच गल करांगी इस दे कॉसे प्रिकॉशन्स दाइग्नोज एन ट्रीटमेंट वारे डेटेल विच सब नोलो पहला गल करांगे इस प्रॉब्लम दा कारण की है एही प्रॉब्लम टेंडन ना रिलेटेड है जद एक्स्टेंसर रिटेना कॉलम टाइट हो जान्दा या फिर इस विच सोजा जावे या जद इहे ओवर स्ट्रेन हो जावे इस दी वज़े ना जिरे टेंडन इस दे नीचों दी पास करदेने उना विच कंप्रेशन आ जान्दा है टेंडन दे उपर एक टेंडन शीत हुन्दी है जिस दे विच फ्लूड हुन्दा है उस विच टेंडन मूव करदेने जद किसे वी वज़े करके एह टेंडन शीत विच सोजा जावे तां टेंडन बार बार रगड खान लाग जान्देने अते इस वज़े करके उत्थे सोज जा जान्दा है ते सानू धर्द मेसूस हुन्दा है। ए होगी बेसिक प्रॉब्लम। हुन गल करांगे है वादा किद्दा है। फर्स्ट है नियो बॉर्ण बेबी दे केसिस विच देख्या गया है कि जदो असी बेबी नू चक दे हां दोनों उगुठें दी हल्प देनाल जदो ये बारवार मुमेंट हुन दी है ता एत्थे साड़े इंजरी हो जान्दी है ते सानू दर्द होना शुरू हो जान्दा है। सेकिंड है गिटार जड़े गिटार प्लेयर ने उना विच विए प्रॉब्लम देखनों मिल दी है। थर्ड है कुछ गेम्स होगी या मुबाइल ते जदो अपा गेम्स खेड़ देयां क्योंकि थर्म मुमेंट जादा हों दिया उस करके यह दी कुरूएं टीनोसाइनवाइटिस प्रॉब्लम ओं दी है। इस तो इलावा पेइनफुल और जर्की एक्टिविटीस नूँ वॉइड करना है। इनना सारी रीजन्स विचो किसे भी करके यह दर्द हो सकदा है। यह भी देख्या गया है कि यह प्रॉब्लम फीमेल विच जादा है ऐस कंपेर टू मेल। जेड़ा इस प्रॉब्लम विच एज ग्रूप कॉमन है वो है 40 तू 50 इयर्स। इस प्रॉब्लम इस तो लावा अथ्राइटस पेशन विच भी हो सकदी है या जिनना दे पहला दे कोई 60 वज्जी होवे उना विच भी प्रॉब्लम आ सकदी है। इस तो लावा जिनना दे बोन्स पर है या जॉइन्ट ते प्रॉब्लम है उस करके भी टेंडन दे विच इंजरी हो सकती है अते पेशन नो दर्द मैसूस हुन्दा है इस तो बाद गुठे नो एदा अंदरी तरफ करके उंगलियानो मोड लेना मुठी बांद करण तो बाद एदा हांथ नो गुठ तो एदा थले नो मोमेंट करनी है ज़़ो तुस्वी यह मोमेंट करदे हूं अगर थो नो इस जगाते दर्द है ता एदा मतलब थो नो डिकुरुइ नींश आयनो वहेतिस प्रॉब्लम है नेक्स्ट है ट्रीट्मेंट इसदार लाज असी किद्धा कर सकते हां सबना उनों पहला गल करांगे प्रिकॉशन्स वारे फर्स्ट है रेस्ट पेशन नू अपनी अंगुठे याते गुठदी मुमेंट कट तो कट करनी चाहिदी है इस तो इलावा तुसी अपनी हाथ नू उच्चा वी राख सकते हो सराणे ते ओधे नाल भी तो हनू राम मिलूगा नेक्स्ट है एक्टिविटी मुडिफिशन इस दे विच किया जेडियां भी मुमेंट विच तुसी अपना अंगुठा यूज कर दे हो कोशिश करो ओधे विच सिल्फ कर ली अंगुठे दी मुमेंट ना होवे उँगलियां दी वी वर्तो करो तुसी उस दे नाल किया अंगुठे ते काट मुमेंट होगी अते थोनू अराम मिलूगा जिद्दा की मुवाइल यूज हो गया या फिर किचन दा काम हो गया थर्ड है तुसी स्प्लेंट यूज कर सकते हो उस दे नाल किया थोड़ी अंगुठे अते गुठदी मुमेंट काट होगी इसनू तुसी चौवी कांटेली राख सकते हो चार तो छे हाफ्तें ली इस नाल थोनू पेन विच राहत मिलेगी थर्ड है आइसिंग आइसिंग विच तुसने की कारनी है जिस जगह थोड़े दर्द है गुठे तो लेके गुठ तक तुसी उथे बार्फदी सिकाई कार सकते हो दास तो पंदरा मिटली तुसने बार्फ रखनी है देन दे विच तुसी इसनू चार तो पंजवा रपीट कार सकते हो इस दे नाल किया जड़ा थोड़े सोजा आया होते ओहो कट जाओगा इस तो लावा गल करिए mild to moderate cases विच ता जड़ फीजो थेरपी नाल ने maximum cases ठीक हो जान देने बट बहुत रेर cases ने जिन्ना विच सर्जिदी ज़रूरत पैन दी है नेक्स्ट है फीजो थेरपी ट्रीटमेंट फीजो थेरपी ट्रीटमेंट दे विच लेक्ट्रो थेरपी लेजर थेरपी और अल्ट्रासाउंड एक क्लीनिक दे विच अवेलेबल हों दियाने इना नाल की जड़ा थोड़ा पेइन ते जड़ा सोच जाए हो काफी हाथ तक कठ हो जानदा है इस तो लावा जड़ा थेरपेस्ट है वो थोनू ट्रीटमेंट वीच मैसाज भी दिन देने और एक्सेस भी रिकमेंट कार देने एक्सेसाइज नाल किया थोनु जड़ा रलीफ हो पर्मनेंट मिलदा है एक्सेसाइज रिगार्डिंग मैं नेक्स्ट वीडियो विच डिटेल्ज गल करांगी नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट देविच एक होर आप्शन अवेलिबल है वो है स्टीरोईड इंजेक्शन अगर थोनु नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट सूट नहीं किता मरलब थोनु उना ना बिलकुल भी रलीफ नहीं मिलिया ता आपने कोले जड़ा लास्ट आप्शन अवेलिबल है वो है सर्जरी सर्जिन नाल जड़ी पेशन दी रेकवरी या हो फुल आजान दी है अगर थोनु नुए मेरी वीडियो सारी समझागी होवेगी अगर थोनुए मेरी वीडियो चंगी लगी होवे ता प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब मैं चैनल फर मोर इंफोमेटिव वीडियोज